असलाम अलेकूम नाजरीन मैं वेलकम करता हूँ आपको अपनी नए वीडियो में इसमें आज हम आपको अली एक्सप्रेस से खरीदी गई अपनी एक बड़ी फेवरिट वाच का अन्बॉक्सिंग करेंगे हमने ओर्डर की थी अली एक्सप्रेस से मक 66 स्मार्ट वाच और इसका वज़न अगर आप देखें तो वो तक्रीबर 0.156 किलोग्राम है यह आज ही पहुंची है और हमने का आपके साथ इसकी अर्बॉक्सिंग करते हैं तो यह हमने पहले से इसको टेर कर लिया है यह देखें बहुत ही खुबसरत बाकस है इसका बड़ा स्मार्ट बाकस है निंग है यह सामने मी कर से हैं एंग अफिज की स्मार्ट वाच का लोगों आपके सामने दिख रहा ताऊ का इसकान करते हैं और देखते हैं कि इस बाकस के पहले क्या चीज़े और कि अज़े देखें तीन कॉंटेंट्स आप देख सकते हैं इसके अंदर इस स्मार्ट वाज के साथ एक स्ट्रैप है ग्रीन कलर में इसकी कॉलिटी बहुत अच्छी लग रही है बहुत प्लेन बहुत स्मूध और यह देखें कि इसके साथ दूसरे जो कॉंटेंट दूसरे चीज़ है और यह इसका चार्जर है कि देख सकते हैं खासी लंबी वायर है इसके भी अगर चार्ज की फॉर इंटर्वियों से देखा जाए तो और तीसरी यह घड़ी इट्स दाव थोड़ी से निकल रही है इसका खासा बज़ तो बहुत प्यारी अगर इसका डिजाइन आप देखें तो इस तरफ से एक मैटल का इसका सराउंडिंग है पैरिमीटर दिया हुए मैटल का और बाकि यह प्लास्टिक की प्लास्टिक का बॉक्स जिसके अंदर यह है और बैक साइट से अगर आप देखें तो यह भी प्ला इनका इस्तमाल हम आपको बाद में बताएंगे जब हम एक दूसरा रिव्यू देंगे इसका अभी तो हम इसकी अन्बॉक्सिंग कर रहे हैं और देखते हैं जी इसकी LCD जो है वो कितनी खुब्सूरा देखती है अभी हम इसको रैप करते हैं ऐसे करके और बहुत प्यारी डिस्प्लेई है अगर आप देखें यह देखें मैंने इसको ओन किया यहां से तो बहुत ही प्यारा बहुत ही क्लीन बहुत ही ख्लेयर क्रिस्टल डिस्प्लेई आ रहा है इसका तो यह थी हमारी जनाब एमके 66 स्मार्ट वाज जो हमने अली एक्स्प्रेस से ओर्डर की थी इसकी अनबॉक्सिंग इसके अंदर मजीद चीजें सिर्फ अगर आप देखें तो यह रह गई है एक इसका मैनूल है जो आप देख सकते हैं कोई वरंटी कार्ड तो है नहीं क्योंकि वरंटी तो होती नही आप सुरत आवल है कि नेक्स्ट वीडियो के अंदर आपको इसके तमाम फंक्शन्स के बारे में बताएंगे एक बहुती कंप्लीट रिव्यू डिटेल रिव्यू वह हम देंगे आपको इसके तमाम फंक्शन्स दिखाएंगे MK66 के इंशालला और बाकी डिटेल्स आपको आपको नेक्स वीडियों में देंगे बहुत शुक्रिया सब्सक्राइब केजिए और शेयर केजिए असलाम लेकुम